नमस्कार फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप सभी को हम बताने वाले हैं कि जैसे आप देख सकते हैं जो ये हरी छाल केला है, इसकी वैरायटी के बारे में बताएँगे। इतनी लंबी घड़ी, इतनी ज़्यादा वज़न देने वाली आखिर कौन सी वैरायटी है। साथ ही जो देख सकते हैं, यह पेड़ी नहीं है ना पौधा है, यह चौथे मतलब रुपाई के चौथे साल वाली ये प्लांट है। ये देख सकते हैं आप, एकदम फुट के फिटिंग हुई है चारों तरफ़। यहाँ आप देख सकते हैं। आपको बताएँगे वो कैसे फास्ट मतलब ये हार्वेस्टिंग के लिए तैयार होगा, फास्ट कैसे गताएगा और इसकी जो छिम्मी है वो लंबा कैसे होगी। इसमें जो जो इसमें क्या बोलते हैं, जो इसकी फली की दाने हैं वो देख सकते हैं आप इधर, आपको दिखाते हैं। इधर तीन तीन छः, दो आठ, दो दस, दो बारह, दो चौदह चौदह, तीन सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस और तीन उधर, चौबीस, एक इधर नचे पच्चीस मतलब एक एक पंजे में पच्चीस पच्चीस आखिर ये आपको मतलब एक एक पंजे में रखी आखिर ये कौन सी वैरायटी है? जैसे देख सकते हैं इधर बाँस के हमने खम्भे लगाए हुआ है। मतलब आपको दिख पा रहा होगा पूरे खेत में बहुत अच्छी यहाँ पे बहुत ही कम दिनों के अंदर इधर हार्वेस्टिंग होने वाली है केले की खेती की। फ़र्स्ट हम बात कर लेते हैं अगर वैरायटी की तो यह वैरायटी जी नाइन वैरायटी है। जी नाइन वैरायटी जो कि जो कि आप देख सकते हैं इधर पूरे खेत में केले एकदम तैयार हो चुके हैं हार्वेस्टिंग के लिए भी चारों तरफ़। फ्रेंड्स, ये वैरायटी जी नाइन है। जी नाइन ये वैरायटी बहुत ही ज़्यादा और बहुत ही बम्पर पैदावार देती है। इसकी खासियत यह है कि जो इसकी फली की दाने हैं वो सबसे ज़्यादा दाने रखती है। मतलब एक फली में तीस से पैंतीस भी दाने रख सकते हैं, तीस से पैंतीस एक पंजे में तीस से पैंतीस फली रख सकते हैं। और इसकी जो फली की लंबाई है वो काफ़ी अच्छी होती है और बहुत ही जल्दी हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हो जाती है। और साथ ही इसमें आपको दिखाते हैं इसके प्लांट जो है काफ़ी लंबे नहीं होते हैं, लेकिन काफ़ी मोटे होते हैं, जैसे देख सकते हैं। काफ़ी मोटे होने के बावजूद यह गिरने की संभावना नहीं रहती है। तो फ्रेंड्स, आपको दिखाते हैं हम, आप देख सकते हैं इधर हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हुई है। और देख सकते हैं इधर हमारे खेत में नील गाय की कुछ इफ़ेक्ट है, जो नील गाय जो इसमें केले में आकर खाई भी हुई है। आपको दिख सकते हैं पूरे खेत में बहुत ही अच्छा और बहुत ही अच्छा इसमें फली की लंबाई और फली की मतलब घड़ी की भी लंबाई और फली की भी लंबाई काफ़ी अच्छी है और प्लांट भी काफ़ी अच्छी है, जैसे देख सकते हैं देख सकते हैं आप प्रत्येक पौधे में प्रत्येक जो पंजे हैं उसमें फली भी सबसे ज़्यादा रखती है ये जी नाइन वैरायटी। बात कर लें तो इसकी रुपाई कब होती है, तो इसकी रुपाई फ्रेंड्स आप मई, जून, जुलाई तक इसकी रुपाई कर दीजिए। यानी कि इस अगस्त महीने में आप रुपाई नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इस यह हमारी जो चार आपको बता रहे हैं ना कि यह ना ही पौधा है, ना ही आपको पेड़ी दिख पा रही होगी। यह रुपाई से चौथे साल की ये प्लांट है। और इसमें देख सकते हैं फुटाव पे भी कुछ मतलब कहीं कहीं पे बाकी है। नहीं तो इसे नाइनटीन मतलब नब्बे परसेंट प्लांट सब फुट के फिटिंग है और इसमें फली की लंबाई सबसे अच्छी होती है। साथ ही बता देते हैं, खेत के चुनाव के लिए आप किसी भी मिट्टी का चुनाव कर सकते हैं, चाहे वो बलुई मिट्टी हो, कोई भी मिट्टी हो, काली दोमट दोमट, कोई भी हो, जिसकी पीएच मान पाँच से लेकर साढ़े सात तक होनी चाहिए। और उसकी बधाई हमें सबसे ज़्यादा ध्यान देनी चाहिए, क्योंकि बधाई नहीं होती है तो हमारी जो केले की प्लांट है वो गिरने लगती है। तो इसलिए आप इसको ज़रूर मतलब ध्यान दें कि बधाई पे। वैसे तो इसका प्लांट काफ़ी मोटा होता है, जैसे आप देख सकते हैं। और घड़ी की लंबाई की अगर बात करें, वज़न की बात करें तो इसकी वज़न 35 किलो से लेकर 40 किलो तक नॉर्मली होती है। लेकिन अगर आप अच्छी तरीके से इसका देखभाल किए हैं, अगर मतलब कि <clears throat> सभी कुछ पे ध्यान दिए हैं तो आप आराम से आपको 40 से 50 किलो देखने को मिल सकती है। बात करते हैं अगर इसकी डिस्टेंसिंग की, जो पौधे की पौधे की दूरी है तो यह होती है चार फीट और ये एक जो पौधे से पौधे की दूरी होती है वो होती है छः फीट। तीस डिस्टेंस पे आप लगा सकते हैं आराम से और आपको अच्छा पैदावार मिलेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा तो वीडियो को अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अगर चैनल पे पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो में दी गई जानकारी अगर इन्फॉर्मेटिव लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के पास शेयर कीजिएगा, ताकि केले की खेती करने वाले सभी किसान भाई आराम से खेती कर सकें इस वीडियो के माध्यम से। तो चलिए, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, welcome.